दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप AC repair services provide करते हैं और लाइक AC repair के लिए Google ads रन करना चाहते हैं तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में हम AC repair के लिए गूगल कॉल कैंपेन सीख, लाइक सीखने वाले हैं। मैं बता दूं, call campaign AC repair business के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। होम अप्लायंसेस रिपेयर हो गया, वॉशिंग मशीन, फ्रिज, एसी, तो लाइक इस वीडियो में कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप मैं सिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जिस भी स्टूडेंट ने हमारे digital shivam चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि हम आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, Google ads से रिलेटेड सारी वीडियोस इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं AC रिपेयरिंग सर्विसेज के लिए Google ads कैसे रन करना, ठीक है। सो मैं अभी बिजनेस मैनेजर अकाउंट पर हूँ, जहाँ पर मैं क्लाइंट्स के अकाउंट में लाइक हैंडल करता हूँ। मैं एक बिल्कुल फ्रेश अकाउंट पे आ जाता हूँ और उस अकाउंट की मदद से हम स्टेप बाय स्टेप सेटअप करेंगे। सबसे पहले keyword research करेंगे और उसके बाद हम गूगल कॉल कैंपेन सेटअप करेंगे AC repair के लिए। सो गाइस, मैं एक फ्रेश अकाउंट पे आ गया हूँ और इस अकाउंट में सबसे पहले हम टूल्स एंड सेटिंग में जाते हैं, Keyword Planner में हम चले जाते हैं। सबसे पहले रिसर्च कर लेते हैं AC repair बिजनेस के लिए। सो डिस्कवर न्यू कीवर्ड पर हम क्लिक करते हैं। अभी के लिए मान के चलो मैं AC repair service प्रोवाइड करता हूँ मुंबई में। सो मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया AC repair इन मुंबई, ठीक है। मैंने AC repair service प्रोवाइड करता हूँ मुंबई। अब जिस भी लोकेशन में सर्विस प्रोवाइड करते हो उस लोकेशन की अगर आपको कीवर्ड चाहिए तो आप उस लोकेशन के कीवर्ड के साथ सर्च कर सकते हैं। इवन आप टाइप के भी कीवर्ड कर सकते हैं, एसी नियर मी और ऐसे कीवर्ड्स भी आप ले सकते हैं। गेट रिजल्ट पे क्लिक करते हैं भी कुछ हम कीवर्ड्स ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, फिर आपके जो भी काम के कीवर्ड्स हैं वो आप ले सकते हैं। सो गेट रिजल्ट पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम गेट रिजल्ट पर क्लिक करेंगे हमारे पास कीवर्ड्स की सारी लिस्ट आ जाएगी। AC repair in Mumbai, AC services Mumbai, AC services charges, AC Andheri best, best AC repair in Mumbai, best AC. So अभी के लिए मैंने कुछ कीवर्ड्स लाइक नाइन कीवर्ड्स को कॉपी कर लिया है सिंपल, ठीक है। अभी हम इतने ही कीवर्ड लेके चलते हैं, फिर आप पूरे कीवर्ड की लिस्ट देख लेना और अपने अकॉर्डिंग जितने चाहें कीवर्ड्स आप ले सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट एड ग्रुप्स भी बना सकते हो, लोकेशन वाइज भी, एरिया वाइज भी, ठीक है। अभी के लिए हमने कीवर्ड्स को कॉपी कर लिया। अब हम चलते हैं एड क्रिएट करते हैं। बैक, सबसे पहले हमने यहाँ पे आए न्यू कैंपेन पर हमने क्लिक किया, प्लस न्यू कैंपेन। सबसे पहले कैंपेन का ऑब्जेक्टिव है, यहाँ पर मल्टीपल ऑब्जेक्टिव देखने को मिलते हैं, सेल्स, लीड, वेबसाइट ट्रैफिक, ऐसे मल्टीपल ऑब्जेक्टिव आपको देखने को मिलेंगे। सो अभी के लिए हम ले रहे हैं डेटा कैंपेन विदाउट सा गोल गाइडेंस, ये ऑब्जेक्टिव लेके चल रहे हैं। और यहाँ पर कैंपेन के टाइप में हम सर्च लेके चलेंगे, कैंपेन के टाइप में स्पेशली सर्च हम लेकर चलेंगे।
क्योंकि हम कॉल कैंपेन्स बना रहे हैं सो हम कन्वर्जन गोल्स कुछ भी नहीं रख रहे हैं, कंटिन्यू करते हैं। वेबसाइट विजिट, अगर आपको वेबसाइट का लिंक देना है इस स्टेप में तो दे सकते हैं, बट हमें यहाँ पे कॉल कैंपेन बनाया है, रिस्पॉन्सिव सर्च एड नहीं बना रहे हैं अभी। सो हम इस स्टेप में वेबसाइट का लिंक नहीं दे रहे हैं, सिंपली यहाँ पे हम नेम दे दे रहे हैं बस एसी कॉल कैम, ऐसे ही नॉर्मल नेम दे दिया, कंटिन्यू करते हैं, स्टार्ट न्यू। तो सबसे पहले यहाँ पे बिडिंग देखने को मिलेगा। देखो मल्टीपल बिड स्ट्रेटजीज रहती है, click, conversion, conversion value, impression, share. आप जब इसको ओपन करोगे तो शो हो जाएंगे। स्टार्टिंग में क्लिक लेके चलेंगे क्योंकि क्लिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में क्लिक लेके चलो, क्लिक का एक वैल्यू सेट कर देना। सो मैंने क्लिक की वैल्यू यहाँ पे सेट कर दी है, मान के चलो फिफ्ट लाइक फोर्टी फाइव रुपीज़। आप ये क्लिक की वैल्यू जो मैक्सिमम वैल्यू होती है Keyword Planner में ही आपको मैक्सिमम कॉस्ट पर क्लिक की वैल्यू आपको शो हो जाएगी, वहां से भी एस्टिमेट डेटा आप ले सकते हैं। ठीक है, अब हम इसको करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद AC services की हम बात करें तो यहाँ पे नेटवर्क्स वगैरह भी आपको देखने को मिलेंगे। तो जो नेटवर्क्स हैं वो पार्टनर प्लेटफॉर्म्स में हम ऐड नहीं दिखाना चाहते, दोनों नेटवर्क्स को अनचेक कर देते हैं। सर्च नेटवर्क और डिस्प्ले नेटवर्क्स को हम यहाँ पे अनचेक कर देते हैं। लोकेशंस की अगर हम बात करें तो हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं और लोकेशंस में मैं मुंबई लोकेशन को टारगेट कर रहा हूँ, तो मैं मुंबई में यहाँ पे दे देता हूँ। ठीक है, अब याद रखो मैं मुंबई के बाहर ऐड नहीं दिखाना चाहता, स्पेशली और मुंबई में ही दिखाना चाहता हूँ। मुंबई के पर्टिकुलर एरियाज में पिन कोड वाइज दिखाना चाहते हैं तो वो सब भी आप यहाँ ले सकते हैं। अभी मैं स्पेशली मुंबई में दिखाना चाहता हूँ, मुंबई ले लिया है। लोकेशन ऑप्शंस पे आते हैं, ऑप्शन सेकंड ले लेते हैं जिसमें पीपल इन रेगुलरली और regularly in your targeted location, जो उस लोकेशन में प्रेजेंट है रेगुलरली, वो हमने सेकंड ऑप्शन ले लिया। लैंग्वेज की बात करते हैं तो हमने यहाँ पे ऑल ले लिया। ठीक है, लैंग्वेज हमने यहाँ पे ऑल लैंग्वेज यहाँ पे ले लिया। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट जैसे ही आप करोगे सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन आएगा कीवर्ड्स का। सो मैंने नोटपैड से कीवर्ड कॉपी की हुई है तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। क्रिएट माई सेल्फ, ये अभी के लिए डेमो के कुछ कीवर्ड्स मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिए। अब कीवर्ड्स के बाद यहाँ पर ऐड क्रिएट करने का ऑप्शन आता है। सो मैं मोस्टली AC repair बिजनेस के लिए कॉल एड प्रेफर करता हूँ और कॉल एड में हम लाइक कॉल एड क्रिएट करेंगे तो हम इस वाले स्टेप में जो ऐड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा उसको हम कैंसिल कर देंगे क्योंकि यहाँ से रिस्पॉन्सिव सर्च एड क्रिएट होती है। सो नीचे चलते हैं, इसको हम कैंसिल कर देंगे।
ठीक है, ये हमने रिस्पॉन्सिव सर्च एड को कैंसिल कर दिया। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद बजट आएगा, तो यहाँ पे एक बजट सेट कर दिया हमने, सात बजट सेट कर दिया। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे चेकिंग फॉर एरर्स आएगा एंड देन सारी एरर्स को वो चेक करेगा एंड देन यहाँ पे पब्लिश कैंपेन का एक ऑप्शन आएगा और इसको हम यहाँ से सक्सेसफुली पब्लिश कर देंगे। ठीक है, ये हमने सक्सेसफुली इसको पब्लिश कर दिया। अब जब हमने कैंपेन को पब्लिश कर दिया, सो ये यहाँ पे कैंपेन पब्लिश हो चुका है। अब हमें ऐड क्रिएट करनी है। हमने कीवर्ड दे दिए, हमने ऐड ग्रुप बनाया, हमने उसमें बजट सेट किया, लोकेशन सेट की, पार्टनर प्लेटफॉर्म्स पे काम किया, बिड सेट किया, लेकिन अभी हमने ऐड क्रिएट नहीं किया। ऐड क्रिएट करने के लिए अब कैंपेन को पब्लिश करने के बाद एड एंड एसेट्स में जाएंगे। क्रिएट नहीं किया था क्योंकि वहां से रिस्पॉन्सिव सर्च एड डिजाइन हो रहा था और जो हमें चाहिए वो चाहिए ये कॉल एड। तो हम यहाँ पर स्पेशली कॉल एड पर क्लिक करते हैं, एड ग्रुप वन। यहाँ पे हमने लोकेशन ले ली इंडिया और यहाँ पे फ़ोन नंबर मैं अपनी पुट कर देता हूँ अभी अपना ही। अगर आपको हमारे थ्रू सेटअप कराना है AC repair services का, एसी बिजनेसेस के लिए, इस नंबर पे मैं कांटेक्ट कर सकते हैं आप। अब देखिए कस्टमर को अगर आपको अपनी वेबसाइट दिखानी है, मेरी वेबसाइट अभी के लिए मैं ये डेमो पेज ले लेता हूँ। कस्टमर को अगर वेबसाइट दिखानी है तो आप फाइनल यूआरएल में भी अपनी वेबसाइट का लिंक देंगे और आप केवल कॉल ओनली कैंपेन रन कर, कर, करना चाहते हैं विदाउट वेबसाइट तो फाइनल यूआरएल में लिंक नहीं देंगे। अगर देंगे तो आपके कस्टमर को देखो इस टाइप से इस आपको प्रीव्यू दिख रहा होगा, ऊपर हेडलाइन आएगी और नीचे नंबर आएगा। और अगर मैं इसको रिमूव कर दूंगा तो हेडलाइन जो है वो क्लिकेबल नहीं होगी, इससे कस्टमर को आपकी वेबसाइट पे जाने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। सो मैं वेबसाइट के साथ चला रहा हूँ क्योंकि इससे सीपीसी भी मिल जाता है ठीक ठाक और सीटीआर भी मिल जाता है। सो मैंने यहाँ पे लिख दिया AC repair, ठीक है, AC repair मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया और यहाँ पे मैं एक हेडलाइन दे देता हूँ बेस्ट एसी। एक अच्छी सी हेडलाइन देना है, हेडलाइन जितनी अच्छी दोगे उतना अच्छा रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। Two to two repair in 45 minute. अभी मैं AC services मुंबई ऐसे ही मैंने एक बिजनेस का नेम दे दिया, एक डिस्क्रिप्शन वन डिस्क्रिप्शन टू भी हम यहाँ पर पुट कर देते हैं फटाफट। सो, यहाँ पर हमने देख सकते हो यहाँ पे टाइटल दे दिया है, हेडलाइन वन दे दिया, हेडलाइन टू दे दिया है, बिजनेस का नेम दे दिया, डिस्क्रिप्शन वन डिस्क्रिप्शन टू दे दिया। तो आप देख सकते हो इस तरीके का हमारा पूरा ऐड तैयार हो गया है। ये हमारा टाइटल आएगा, ये चेंज होते रहेंगे, ठीक है, ये डिस्क्रिप्शन आएगा और यहाँ पर हम इसको पब्लिश कर नीचे कॉल बटन आएगा।
ये हमने सेव कर दिया ऐड को AC repair के लिए। सो अभी हम इसको सेव कर देते हैं। सो अब हम इसको कर देते हैं सेव न्यू एड पे click. So save new ad और ये हमारी एड सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। अब अगर आपको एसेट्स ऐड करना है जैसे कि कॉल आउट एक्सटेंशंस वगैरह, सो एसेट्स पे जाना है, कॉल आउट पे क्लिक करना है, प्लस पे क्लिक करना है। सो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं call now, AC services, AC repair, ऐसे आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, अच्छे अच्छे कॉल टू एक्शन ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें कंप्लीट AC repair बिजनेस के लिए गूगल एड सेटअप करना है। आज की वीडियो इतनी रखते हैं। वीडियो अच्छी लग रही है वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you guys, thank you watching this.